भारत में जन्मी मादा चीता शावक के संघर्ष की कहानी, मां ने छोड़ा इंसानों ने पाला, South Africa के विशेषज्ञों से सीखेंगी शिकार। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। 3 जनवरी बुधवार को Sheopur जिले के Kuno National Park से बड़ी खुशखबरी मिली है। मादा चीता आशा ने 3 शावकों को जन्म दिया है। पिछले साल मार्च में मादा चीता Jwala ने भी 4 शावकों को जन्म दिया था। हीट स्ट्रोक की वजह से इनमें से 3 शावकों की मौत हो गई थी। केवल एक मादा चीता शावक ही जिंदा बची थी, अब जो कि 9 महीने की हो चुकी है। जन्म के चंद हफ्ते बाद ही इसे अस्तित्व के लिए संघर्ष करना पड़ा, क्योंकि उसकी मां Jwala ने उसे स्वीकार नहीं किया। ऐसे में भारत की धरती पर 75 साल बाद पैदा हुई पहली मादा चीता शावक को 9 महीने तक इंसानों ने ही पाला है। अब इसी साल मार्च में 1 साल के होने पर उसे South Africa के विशेषज्ञों की सलाह पर शिकार करना सिखाया जाएगा। 2 महीने की थी तब इलाज के लिए लाया गया। नामीबिया से लाई गई मादा चीता Jwala ने 23 मार्च को बड़े बाड़े में 4 शावकों को जन्म दिया था। 2 महीने बाद 23 मई को 4 में से 1 शावक की मौत हो गई थी। तीसरे दिन यानी 25 मार्च को 2 और शावक चल बसे थे। तीनों की मौत की वजह हीट स्ट्रोक है और ज्यादा गर्मी को बताया है। अब केवल एक शावक ही जिंदा बचा था, वह भी पूरी तरह से स्वस्थ नहीं था। उसने मां का दूध पीना भी छोड़ दिया था। रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम हो चुकी थी। वन अधिकारियों ने इस मादा शावक को उपचार के लिए लेकर आए तो ये गंभीर कुपोषण से जूझ रही थी। गर्मी से बचाने के लिए उसे एसी कमरे में शिफ्ट किया गया और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए बकरी का दूध पिलाया गया। उसकी हालत में सुधार नहीं हुआ। असीम श्रीवास्तव के मुताबिक बिल्ली प्रजाति के जानवरों को कम लैक्टोज की मात्रा वाला दूध दिया जाता है ताकि वे उसे पचा सके। मादा शावक को कौन सा दूध दिया जाए, इसके लिए चीता स्टीयरिंग कमेटी के सदस्यों ने South Africa और नामीबिया के एक्सपर्ट से सलाह ली। उन्होंने एक पैक्ड दूध के बारे में बताया जो बिल्ली के बच्चों को दिया जाता है। दिल्ली में एक स्टोर को ऑर्डर देकर ये पैक्ड दूध बुलवाया गया। मादा शावक साफ सुथरी और सूखी जगह पर बैठ सके, इसके लिए भोपाल से एक रिंग बुलाई गई। असीम श्रीवास्तव के मुताबिक ये रिंग भी बिल्ली के हिसाब से ही थी, इसीलिए इसमें कुछ बदलाव किए गए। इसके बाद एक डॉक्टर और एक हैंडलर की ड्यूटी लगाई गई। दोनों पूरी रात मादा शावक की निगरानी करते थे। डॉक्टर उसे गोद में लेकर खुद चम्मच से हर 2 से 3 घंटे में दूध पिलाते थे। एक हफ्ते तक लगातार 24 घंटे निगरानी और देखभाल कर असर देखने लगा। मादा शावक धीरे धीरे स्वस्थ होने लगी। इसके बाद उसे थोड़ा थोड़ा मांस दिया जाने लगा। वन अमले ने मादा शावक का नाम रखा था चीकू। चीता विशेषज्ञों का कहना है कि मानव के संपर्क में आने के बाद चीता अपने बच्चों को स्वीकार नहीं करती है। 2 से 4 दिन दूर रहने के बाद ही ये उसे अलग कर देते हैं। ये मादा शावक 1 महीने से ज्यादा समय इलाज की वजह से मां से दूर रही। वन अधिकारियों ने कोशिश की कि Jwala इसे स्वीकार कर ले, क्योंकि वह उसे बेहतर तरीके से सिखा सकती थी। कूनो प्रबंधक का लक्ष्य भी उसे जंगल के लिए तैयार करना था। मादा शावक को जब Jwala के पास ले जाया गया तो वह अटैक मूड में आ गई। शावक अपने तरीके से बार बार Jwala को बुलाती, लेकिन वह कभी उसके बाड़े के पास नहीं आई।
मगर शावक का देखभाल करने वाली स्टाफ ने उसका नाम चीकू रखा। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिज़ाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.